हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, नमस्कार, कैसे हैं आप? चलो आज आपके लिए नई शुरुआत है एक चीज़ की। सर क्या नई शुरुआत है? हम आपको ये बताने वाले हैं कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं 2025 में, क्या इंपॉर्टेंट है ज़्यादा, क्योंकि हमें ये ज़्यादा ज़रूरी है, ज़्यादा जानना ज़रूरी है कि भैया किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। अगर प्रायोरिटी ज़्यादा है तो हमें ये चीज़ें समझ में आ जाती हैं बच्चा कि सर हम इस सेगमेंट को तो छोड़ ही नहीं सकते, इस सेगमेंट को तो हम छोड़ ही नहीं सकते, और अगर हम इस सेगमेंट को छोड़ नहीं सकते तो सर हमें क्या तरीके से और कितने क्वेश्चन किस चैप्टर से आने चाहिए आप डिटेल में बता दीजिए, ठीक है। तो पूरा एनालिसिस करके मैं तुम्हारे सामने प्रेजेंट हूं और तुम्हें बता रहा हूं कि बेटा 2023 के बाद 2024 में सिलेबस रिड्यूस हुआ, जी सर। अब 2025 में जो एग्जाम होने वाला है उसमें क्या चीज़ें होंगी, क्योंकि 2025-24 में बहुत सारे चेंजेस होकर पेपर आए, कहीं क्वेश्चन ज़्यादा आए, कहीं से क्वेश्चन कम आए, ठीक है, है ना। तो अब हमें एक नॉलेज मिल गया कि सर इस तरीके से अगर हम डिजाइन करते हैं तो हमारे पास क्वेश्चन का बेनिफिट मिल जाता है। सबसे पहले हम मोल कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, पहले इंडिविजुअल बताऊंगा, फिर अगर मिक्स करके क्वेश्चन जो आते हैं वो बताऊंगा, क्योंकि आजकल एनटीए का जो काम हो गया बेटा, एनटीए का काम ये हो गया है कि वो चैप्टर एक में से नहीं उठाता है, अब वो मिक्स करता है क्वेश्चंस को और फिर प्रेजेंट करता है हमारे सामने। क्या करता है बेटा? फिर प्रेजेंट करता है। तो ऐसा अगर है तो बेटा क्या होगा, मोल कॉन्सेप्ट में से एक क्वेश्चन तो कंफर्म है कि एक कॉन्सेप्ट, मोल कॉन्सेप्ट का एक क्वेश्चन जरूर आता है। हाँ, अगर आप ये चाहते हैं कि मैं एक एक चैप्टर लूं और उन पे डिटेल में बताऊं कि भैया इसमें से ये सेगमेंट आता है, इसमें से ये सेगमेंट आता है, इसमें से ये सेगमेंट आता है, तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दो कि सर बता दो, उसके लिए मैं वीडियो अलग से लेके आ जाऊंगा, थोड़ी सी बड़ी रहेगी लेकिन सब समझा दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। अगर सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्यूशन के साथ मोल कॉन्सेप्ट मिक्स होके कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन कंफर्म लेके आते हैं, 3 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 1 क्वेश्चन मिक्स होके, मतलब ओवरऑल देखा जाए तो कम से कम ये दोनों 4 क्वेश्चन तो लेके जाते हैं, कम से कम 4 क्वेश्चन तो लेके जाते हैं, मतलब 16 मार्क्स, ठीक है, 16 मार्क्स, समझ रहे हो? हाँ सर। अगर मैं अगर रेडॉक्स की बात करूं, देखो इक्विलिब्रियम है, रेडॉक्स है, रेडॉक्स है इंडिविजुअल एक क्वेश्चन, इक्विलिब्रियम इंडिविजुअल 2 क्वेश्चन, इलेक्ट्रो इंडिविजुअल 2 क्वेश्चन। अब ये जो तीनों सेगमेंट है, इक्विलिब्रियम हो गया 11th का है, ठीक है, रेडॉक्स 11th का है सर, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ठीक है, विद्युत रसायन, ये भी 12th का है। अब इन तीनों से कम से कम आप ये मान के चलो, अगर इंडिविजुअल भी मिला के चलो तो भैया कम से कम 7 क्वेश्चन का वेटेज रखेंगे। ये कितने क्वेश्चन का? 7 क्वेश्चन का, क्योंकि एक दो क्वेश्चन मिक्स होके भी आएंगे, रिलेट करके भी आएंगे, रिलेट करके भी आएंगे, क्योंकि ये तीनों चैप्टर आपस में मिक्सअप है। और मैं जिस तरीके से बता रहा हूं इस चैप्टर को इस तरीके से ही पढ़ना है कि मोल कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन साथ में पढ़ो, इक्विलिब्रियम रिडॉक्स और इलेक्ट्रो साथ में पढ़ो। किसमें पढ़ो? साथ में पढ़ो, ठीक है, ठीक है सर। अगर हम डी एंड एफ ब्लॉक की बात करते हैं और कोऑर्डिनेशन एंड कंपाउंड की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? D and F block, coordination compound. बेटा डी एंड एफ ब्लॉक 2 क्वेश्चन, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड दो से तीन क्वेश्चन। ये इनऑर्गेनिक का सेगमेंट है। इनऑर्गेनिक का अगर सेगमेंट है तो सर आपने बताया कि इनऑर्गेनिक में सिलेबस कम हो गया, तो हमें खुद पता है, ठीक है। अब कम हो गया तो जितना बचा है उतने से क्वेश्चन ज्यादा आएंगे। हाँ सर आएंगे, ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, आएंगे बिल्कुल आएंगे। अगर वो ज्यादा क्वेश्चन आएंगे तो फिर बेटा डी एंड एफ ब्लॉक ही है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, पी ब्लॉक है हमारे पास, आवर्त सारणी है, इनसे पूछा जाएगा, केमिकल बॉन्डिंग से पूछा जाएगा, समझ रहे हो। तो इनका वेटेज वैसे ही बढ़ गया। केमिकल बॉन्डिंग ऐसा चैप्टर है, इसको तो छोड़ ही नहीं सकते हो, ठीक है। मुझे पता है और मैं एक ही चीज मानता हूं कि अगर Chemistry की शुरुआत होती है तो आवर्त सारणी, उसके बाद केमिकल बॉन्डिंग और उसके बाद सब पढ़ाया जाना चाहिए, सब पढ़ाया जाना चाहिए। मतलब आवर्त सारणी पढ़ानी चाहिए, फिर केमिकल बॉन्डिंग पढ़ाना चाहिए, फिर उसके बाद सारी चीजें आएंगी। अगर हम केमिकल बॉन्डिंग की बात करते हैं तो कम से कम चार क्वेश्चन आते हैं और रिलेटेड की तो पूछो ही मत, ठीक है, क्योंकि हर चीज से रिलेट होता है, हर चीज से रिलेट होता है। आजकल ऑर्गेनिक में रिलेटेड अगर आप केमिकल बॉन्डिंग पढ़ोगे तो बिना पढ़े आप ऑर्गेनिक में घुस ही नहीं सकते, आप घुस ही नहीं सकते, क्योंकि आपको जब बॉन्ड बनाना नहीं आएगा तो तोड़ोगे कैसे, सिंपल है। अगर बॉन्ड बनाना नहीं आएगा तो तोड़ोगे कैसे। हाँ सर, एल्कोहल फिनॉल ईथर कम से कम दो से तीन क्वेश्चन, कार्बोक्सिलिक कम से कम दो से तीन क्वेश्चन, दो से तीन चलते ही हैं। आईयूपीएसी आईसो एक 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 और दो, और मिला के कम से कम चार क्वेश्चन, मिला के कम से कम चार question. GOC, chemical bonding, mole concept, ये तीन चैप्टर ऐसे हैं जिन पे मैं स्टार लगा रहा हूं। ये तीन चैप्टर कम से कम ऐसे हैं कि इनके बिना Chemistry आप पढ़ो ही मत। अगर ये छोड़ रहा हो तो छोड़ दो, Chemistry ही छोड़ दो, NEET छोड़ दो, क्योंकि ये इतने इंपॉर्टेंट है कि इनको पढ़ना ही पड़ेगा हमें, समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं, बिल्कुल समझेंगे, ठीक है। तो कम से कम चार क्वेश्चन, समझ रहे हो, ये चार सात दो तीन चार यहां से ऐसे, ठीक है। तो ये एक क्रक्स है कि सर इतने सारे क्वेश्चन हमारे पास अवेलेबल हैं और इस, इन सारे चैप्टरों से अगर आप इतना भी कर लो तो आप बहुत अच्छा स्कोर करके आ सकते हो, समझ रहे हो। अब बात करते हैं सर अगला, अगर मैं दो क्वेश्चन की बात करूं, मतलब कम से कम दो प्लस क्वेश्चन आए, कम से कम दो से दो के अप्रोक्सीमेटली चल जाए, ठीक है। यहाँ पे दो लिख दिया है, लेकिन तुम्हें कम से कम अपने ये तो नहीं बता सकते कि भाई एक्यूरेट इतने नहीं आएंगे, वरना बोल दो कि पेपर लीक कर दिया सर आपने, है कि नहीं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं कर देंगे हम, है ना। बस हमारा जो नॉलेज है आप तक पहुंचा रहे हैं, ठीक है, कि शायद आप इस चीज को देख रहे होंगे तो आप भटके ना, ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो पीरियोडिक टेबल सर दो क्वेश्चन आते ही हैं। पी ब्लॉक, अभी ये मत बोलना था पी ब्लॉक हट गया, नहीं हटा है, पूछे गए हैं सवाल, देख लो, पूछे गए हैं सवाल, ठीक है, दो क्वेश्चन। थर्मो से सर, थर्मो को मिलाओ आप केमिकल काइनेटिक्स से, किससे मिलाओ, केमिकल काइनेटिक्स से, इन दोनों से मिला के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आजकल। इससे भी दो पूछे जाते हैं, इससे भी दो पूछे जाते हैं, और मिक्स करके पूछे जाते हैं, और पढ़ना भी मिक्स करके ही पढ़ा करो थर्मोडायनेमिक्स और केमिकल, केमिकल काइनेटिक्स को, ठीक है। बहुत सारी चीजें आपको रिलेट होंगी, बहुत सारी चीजें आपको रिलेट होंगी। अगर मैं प्रैक्टिकल Chemistry की बात कर रहा हूं, जो जुड़े हुए हैं, अभी दो क्वेश्चन आए थे टेस्ट को लेके, ठीक है, टेस्ट को लेके दो क्वेश्चन आए थे, है ना। अब सर हाइड्रोकार्बन ले जाता है दो क्वेश्चन, लेकिन हाइड्रोकार्बन इतना इंपॉर्टेंट है कि हाइड्रोकार्बन में जो पढ़ाया जाता है वही आगे जाके जो हमारी ऑर्गेनिक है उसमें सब मिल जाता है, ठीक है। हाइड्रोजनेशन रिएक्शन है, वुड्स रिएक्शन, ये सारी चीजें रिपीट होती हैं फिर से, डिहाइड्रोहेलोजनेशन है, ठीक है, डिहाइड्रोजनेशन है, ये सारी चीजें रिपीट होंगी।
समझ रहे हो? ये सारी चीजें रिपीट होती हैं एल्कोहल, फिनॉल, ईथर में, कार्बोक्सिलिक एसिड्स वगैरह में, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो की बात नहीं है, इसको तो पढ़ना ही है, ठीक है, पढ़ना ही है। Halo alkane, halo arene, twelfth का चैप्टर, स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ये भी दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन कम से कम लेके जाता है, कम से कम दो क्वेश्चन ये लेके जाता है। बायोमोलिक्यूल्स, अमीन्स ऐसे हैं, कभी एक आ जाता है, कभी दो आ जाते हैं, कभी एक आ जाता है, कभी दो आ जाते हैं, कभी एक आ जाता है, कभी दो आ जाते हैं। ऑर्गेनिक की जो प्रैक्टिकल Chemistry है, ठीक है, practical chemistry of organic, practical chemistry और ऑर्गेनिक, प्रैक्टिकल Chemistry ऑर्गेनिक, कम से कम तीन क्वेश्चन, कम से कम दो मान लो या तीन मान लो, दो से कम से कम तीन क्वेश्चन कंफर्म है ये, ठीक है, दो से तीन क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो ये एक भैया हमारे पास है कि सर इतने इतने क्वेश्चन हमारे पास आते हैं, इतने सारे क्वेश्चन हमारे पास आते हैं, इस चीज़ को आप जरूर देखें। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूंगा जैसे तुम्हें दिक्कत हो देखने में, लेकिन इनको बहुत अच्छे से इंपॉर्टेंट तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है बेटा। बहुत बहुत धन्यवाद, पढ़ते रहें, खुश रहें, मस्त रहें, है ना। चलो।